हमें कुछ सीखने की जरूरत है नरेंडर मोदी से या PGP की गौरोंमन्ट है जिसदर से उन्होंने डिवैलिमेंट किया है, पांचभी बड़ी महिशत बनायी है, हमारे पॉलिटिशन को क्या सीखने की जरूरत है उनसे? कि हमारे पॉलिटिशन को सबसे पहले तो डेमोक्रेसी सीखने की दुरूरा था यह कि वोट भी तो इसे को देते हैं जो सड़क बनाता जो नाली बनाता यह से वैसे होकुमरान भी तो है हमारी आवाम बहुत पडलिकिया है आवाम बहुत बाशहूर है और वाली आवाम फिर अनपड़ को वोड देती है क्या पाकिस्तानी अवाम को पाकिस्तानी पॉलिटिशन को नरेंदर मोदी की हकोमत से कुछ सीखने की जरूरत है वो आने के बाद दुनिया की पाश्वी कढ़ खड़ा हम कहां खड़े हैंओ कि इस फेंट बहल सिस्टम देख लेंइवल्ए टव एफलेंद इंटिधे लेsın बाकिंटरिशनली पूरी दुनिया में इंडियन से ले हार जगह हों कि रोकिनिशन है उनकी है एक akhir एइपटेंस है है इंडिया चांड पर चलगा है और हम रहीत उसे हैं और समयुज समयों बहुत अच्छे लेकिन ह्टीकत में हमारे आद अभी आप लोगों के समझ नहीं है यहां पे लोगों को खाना को पैनने को प्रणी को प्रणी नहीं व में जूते सह सकता कि भाध उसके राजा नमेरे हमारे यहां तो उसमेर कैसे में आखे हिसमिया को आधा है पी का यह मेरा कैसे में पाइस नया है व्हां अवां मानती हुए है कि हम दुनिया में सबसे था और यहां पर यहां पर यह वां मानती चाह मिजिण क्रावर्फुल हैं क्या आगर हम फैक्स पर बात करें लोजिक तो यह क्या हम इंशे पावर्फुल हैं इस पावर 5 दिन आप अपनी हवाम नहीं खृश नहीं है आप प्योंगे लड़ेंगे और जीतेंगे। किस दुनिया में रहते है आप जो शीरी नगर वो भी हमारे पास था यह तक्सीम किसने किया था और तक्सीम करके हमारे यह जौन से आप बता रहे हैं कि यह किसी बुग का मुझे राफ्रेंस देते मेरी ओडियोंस को रेफ्रेंस देखें कोई पी चीज हमें प्लस में जाते वे नजर नहीं आती हुआ हैं दूसरी तरफ हम इंडिया की बात करते हैं इंडिया के 26 सालों में आप देखते हैं कि उनका नक्षए ही चेंज हो गया मुलका वो डिवैलेम्मेंट की तरफ जा रहे हैं वो हर चीज कि हार चीज को सीरिय वा तालीम को सेरिय हैं और उनकी जो जितनी हमारी कुल हमारी जीडेपी है उनका सिरफ और सिरफ आईटी एक्सपोर्ड है पूरी दुनिया में क्या कहना चाहेंगे कि क्या हमें कुछ सीखने की ज़रुरत है नरिंदर मोदी से या उनकी जो बीजिपी की गुवर्मेंट है जिस तरसे उनोंने डिवैलेमेंट किया है पांसफी बड़ी महिशत बनाइए हमारे पॉलिटीशन को क्या सीखने की ज़रुरत है उनसे? हमारे पॉलिटिशन को सबसे पहले तो डेमोक्रेसी सीखने की दूरत है और यह इनकी इनकॉंपिटेंस है कि इनकी इनकॉंपिटेंस की वज़ा से मुल्क में तकरीबं 30-35 साल डारेक्ट और बाकी जो 30-35 बचते हैं वो इनडारेक्ट मर्शाल लारा है और यहां पे डेमोक्रेसी को कभी पिनपने ही नहीं दिया गया और यह फेलियर है पॉलिटिशन के पार्ट पे कि उनमें अगर कंपिटेंसी होती तो शायद डेमोक्रेसी यहां भी परवान चड़ती और इस मुलक में भी होशाली आती किसी भी सेक्टर के अंदर हम देखते हैं कि हमारे मुलक के अंदर वो एतिदाल नहीं है आप एक लॉयर आप बताएगा कि कितना को हमारे जिस्टिस का निजाम दुनिया के अंदर माना जाता कि दुनिया के मुकाबले में हम भी खड़े हैं सारे इदारे जो है वो तबाह अली के शिकार हैं और किसी इदारे में ना कुछ मेरिट है और हर जगा पे नेपोडिजम चलता है अकरबा परविरी है और उसकी वज़ा से ने लोगों को बिठाया जाता है और इदारों का सत्यानास किया गया है फिर हम ये दावब भी करते हैं कि हम दुनिया की सबसे मौज़िव कौम है क्या हम कौम है Healthy में मौज़िव कौम मैं तो समचता हूँ हम क aún के लाने के काबल लिए है मौज़िव तो बहुत दूर की बात है तो फिर हम ये दावे क्यों करते हैं कि सबसे अफ़ल हम है पाकिस्तान इसलाम का गड़ा है क्या इसलाम हमें ये सिखाता है कि किसी से दोनुम्बरी करो क्या सिलाम हमें ये सिखाता है कि जो भी एदारे के अंदर काम करो उसमें करप्शन करो फिर हम development की तरफ क्यों ने जारे हैं अगर हम यह सारे दावे करते हैं यह हमारे दावे है नहीं हम illusions का शिकार हैं हम हम से एक तसवराथ II सिंदीगी में और वो उसाइद हमें दिखाई जाती है हमें حकीकत ना करने कि हमें हिमत नहीं है और रहा में हमुत बहुत आच्छे हैं ल तो उसके बाद की बाद है यहां पे लोग रोड पे भूके मर जाते हैं और हमारे जो एलीट है अश्राफिया है उनकी शेख खर्चिया नहीं खतम होती है क्या हिंदुस्तान में भी यह सब कुछ होता है उनकी अगर मैंने रिसर्च की सर मेरी डिसर्च के मताबिक उनके जो र एक्पोर्ट करक्षज माता क्या है कि हमारा लिए इंडियो के साथ मेरे खाल में नहीं है इंडिया हम से बहुत आगया एक है इंडिय ऑफ यह दिया उसलित देख लें वहां पे आप आप बाकी अिडू के सिस्टम ने एख लें piace internet लें जेख लें बाकी immense नेशनली पूरी दुनिया में इंडियन्स देख लें हर जगा पर उनकी एक रेकनिशन है उनकी एक सेप्टेंस है अब तयब अर्दुवान गया है उसने का है कि इसको युनाइटेड नेशन का मेंबर होना चाहिए तो यह उनकी एक बहुत बड़ी काम्याबी है और हम कहां ख कश्मीर के मामलाद में पाकिस्तान के साथ थी खड़ी लेकिन अभी आश्ता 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 आप दे लें सौधी अरेबिया भी मिडल इस भी अब तयब उर्दुगान की आपने बात की तुर्की की बात कर लेते हैं क्या उनको समझ आगी है अप आइडियोलोजी से बाहर निकल कर नेशन का बात करते हैं वो नेशन का फाइदा देखते हैं क्या तयब उर्दुकार ना पाकिस्तान के साथ कीव नहीं। आप देख लें पिछले दो साल से, कितने international personalities जो हैं, वो पाकिस्तान आई हैं, कितनी investment आई हैं, कुछ भी नहीं, हम जहाँ पे गए हैं, हम पैसे मांगने के लिए गए हैं, और किसी ने हमें घास नी डाली हैं, उन्होंने कहा जाएं भी अपना करें, आप आपको मांगने किला वादों को काम नहीं है और हम क्या अपने एनारोज में उल्जे हुए हैं हम पुलिटिकल विक्टमाइजेशन में उल्जे हुए हैं हमें असल इश्यूज जो हैं उनकी तरफ हमारी तबज्ज़ ही नहीं है सर जो चीज़ें हमने खराब की हैं पिछले 76 सालों में आप देख लिए कि चाइना के अलावा चाइना भी एज़ा मफाद हमसे तालुकात बहतर है अधर वाइस हमारे कौन से परोसी के साथ रिलेशन बहुत अच्छे हैं जिसके हम बात कर सके के वाके में यार उस बात कर लो क हमारे उसके तालुकात बहुत अच्छे हैं किसके साथ हमने बना कर रखी आज तक हमारे परोसी इंडिया अफगानिस्तान इरान और चाइना यह तीन है चाइना की कुछ मजबूरियां हैं जिसके ताथ वह हमारे साथ थोड़ा जुड़ा हुआ है अधर वाइस देख लें ह हमारे अफगानिस्तान भी हमारे साथ आप बात करने को त्यार नहीं है तो वेर वी स्टेंड इंड वर्ल्ड तो बाकी तो बहुत पीछे हैं अफगानिस्तान हमारे साथ बात करने को त्यार नहीं है वो हमें मानता नहीं है वो कहता है आप कौन है तो यह अब देखना नहीं और हमिनुजर्स में बढ़ी सूपर कावम हैं all nations सब्सक्राइब को यह घृए हैं और थैसे पावर्फल लिआक पाउर्ण दिन आप पावाम को घानाना नहीं खिला सकते बार में धास यहां asi कि आप जंगेब लडएंगे और जिएते हैं के किस दुनिया में रहते हैं आप लोग पागल नहीं है आप चलो पाकिसान में ये बिचारे जाहिल अनपड़ लोग जो रोटी रोजी की तालाश में सुबह से शाम तक भागते हैं उन को कुछ और सुचते नहीं उनको पागल बना लेंगे लेकिन दुनिया तो बार मैंत को कंपनीजी यह निए पूरा पाकस्तान फार से लिए और चुक्तांस तुनियों अखेला होते वे नजिक्ता कोई त्यार नहीं पूरा पूरा पाकिस्तान पात करने के लिए टियार नहीं है क्वारी आरा हूँ anymore जब तक हमारे मुल्क में डेमोक्रेटिक गौर्मेंट नहीं आएगी, उसका तसलसल नहीं आएगा, तब तक हम ऐसे ही रहेंगे, कोई बेहतरी के गुजाइश ना है नहीं हो सकती है। नरेंदर मोदी और BGP से क्या सीखने की ज़रूरत है, अब मैं आपको बताता हूँ कि ये बात मैं क्यूं कर रहा हूँ, उनके जब से BGP आये दुनिया की पांचवी बड़ी महिशत अपने मुलक को बना दिये नरेंदर मोदी की हकूमत में, नरेंदर मोदी आते हैं तो उनक क्रीक टरफ आप हमारे क्राइसिस दे लें, क्या हमारा अंसे है कुछ, क्या पाकिस्ताइन पॉलिटिशन को उनसे कुछ सीख ले लेना चाहिए? ये उन से सीखना चाहिए बलके मैं चाहता हूँ कि पूरी जो दुनिया है ना उस से सीखना चाहिए क्योंकि हमारे जो पॉलिटिक्षिन हैं ना मोस्ली मैं यह नहीं कहता है वो अनपड़ लोग हैं उनको पहले एजुकेट करना चाहिए पॉलिटिक्षिन को पहले उनको एज पड़ी लिखी है वो क्रीम है हमारी जो है ना यह अनपड़ लोग ज्यादा अनपड़ लोग आते हैं उनको यह नहीं पता कि मैं किस काम के लिए आया हूं जागिर्दाना जागिर्दाना अंजाम है और दूसरा यह कि हमारे जो 17 चाम अस्वली में बैठके कानूल बनाना यह बैड़ जाते हैं नारी यह बिएड़ इसस घूक देते हैं जो keyword code क chemicals той liquorा यह वह व्यक्त देते हैं जो सडक बनाता जो नाली बनाता है हमारी ऑवान जैना हुआम भूलbon पड़ने है महां बहुत बाशोर है और रवाली अवाम फिर अनपड़ को वोड़ देती है उसका ज्यादा जो है नो वो मेरे नदीख तो यह को पड़ा लिखा तबका आता नहीं है जो पड़ा लिखा तबका है वो बाहर भाग रहा है अब देखें कि कितने डक्सर्थी हैं वो इस साल पाकिस्तान से बाहर चले गए हैं कि य तफफ़ नहीं है कारोबार नहीं है अब देखें ना बिजली जो है बिजली ये पाखितान के नाइन्थ क्लास का बच्चा पैदा कर सकते हैं लेकर यहां बहरा नहीं बहरा था है लेकर उसालों का मुएदय तो किया हूँआ कंपनी से मुएदे की बाद नहीं है यह हैं उसको परती है उसको स्पोर्ट करती है और इसी वाय से वो लोग हम से आगे हैं और वो तकी का रहे हैं और हम क्या हम आप भी भी जोनी के चक्क्र में हमारे पास बीजी नहीं पाणी नहीं इस जब कि यह चीज tir हमारे पास वाफो रहें इनको यूटिलाइज करने वाला कोई नहीं है और चांद पर चला गया और हम जो हैं आम चांद बना रहे हैं कब चांद बनेगा कश्मीर कि बात करी दी है क्या लगता है कि इन सारी सिच्वेशन के अंदर कश्मीरियों को हम कहेंगे कि भाई वो सारे फैसल्टी जो आपको इंडिया की तरफ से मिल रही है आटा जो आपको 25-30 रुपय का मिल रहा है वो छोड़कर आप 200 रुपय के केजी आठी के पीछे हो क्या वह आएंगे हम हम यहां पर चूरण बेज रहें कश्मीर बने गाफ पाकिस्तान के पाक्स्तान स्विङ़ रहे हैं क्श्मीर बने पाक्स्तान क्विने क्च्छ कशमीर चोड़ सकता है या हम कश्मीर को कश्मीर अलग लैंड बना करेंगे कभी नहीं हो सकता फिर यह क्या वजवात है ना उनके साथ सुला कर रहे हैं ना और कर रहे हैं कश्मीर के अंदर डेली सिस्ट में जो वाइलेशन जो मौईड़ा हो था उसकी वाइलेशन होती जा र ना यह तो बुट्टो की बात सच है क्या कहेंगे कि शिमला मौाइदा भी कर लिया उससे पहले जब कश्मीर का मसला था कश्मीर जब आजाद हो रहा था उसने तो लिखकर दिया था कि यह तो कश्मीर तो हिंदुस्तान का बनेगा पाकिस्तान का नहीं पतो है खत वाले था अडिया क्याद आसे क्या गहां दो हुए हिसानी पीजान कश्मीर कुमेर को वकुछ लगाया तो hiçbir मिसमतिन की पास चलא गया था है रुसी के लिए आज तक हम यह सब hormones कितना है सा अब यह मैं एक्जक्ट नहीं सकता कि नई जो शीरी नगर भी हमारे पास था यह तक्सीम किसंट इसने किया था और तक्सीम करके हमारे करें यह किसे हें किसी बुक का मुझे रेफ्रेस्स को रेफ्रेंस देतै मेरी ऊडियोंस को रेफ्रेंस मेस कोक्ट याद नहीं है ठीक है मतलब कि यह बात थे गया मिज contributes procedure अदिवर से रिब क्पडा था हमारे मुतालिया पाकिसिताने उस मौैदे के तब हम Дेखें तो हमने ene कितने बड़े सब्सक्राइब करने का परपस है कि आप पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को देखते हैं तो हमें फैलियस नजर आते हैं हमें अजाद हुए 76 साल हो गए हैं लेकिन हमने अपनी जीडीपे का गराफ एकोनोमी का गराफ उपर जाते हुए नहीं देखा दूसरी तरफ अगर हम बात करें इंडिया की नरिंदर मोदी की और उनकी जितने भी पॉलिटिशन आये उनको भी 76 साल हो गए हैं लेकिन वो डिवैलमेंट की तरफ जा रहे हैं हर एक सेक्टर के अंदर वो अपनी मुलक को ग्रोथ की तरफ लेके जा रहे हैं उनकी पॉलिटि क्या करने चाहिएंगे सार बाद यह के बिल्कुल आप सी कहा है कि पाकिसान और इंडिया बिल्कुल सेम डे में अजाद हुए लेकिन आज जो है वो इंडिया कहां खड़ा है और हम कहां खड़े है उसमें एक ही वजज़ाएं के अप देखें कि आगए तक कभी मार्शालला प्रयारा नहीं लागा जब के पकिसान के अंदर 3 दफा मार्शा लाजा य़ि ये को यह कोई टुक को इस अधिया वह आज आएगार हमारे स्यासा लोग हैं वो भी जिस देखते हैं कि हवा की सरूख की है जिदर के सियासादान जाटाइजमेंट ना के सिर्फ दुनिया के मफां की खिदमत के लिए बलकि अपने जाती मफदाद हैं जाती मफदाद की वनियार कि क्या कहेंगे कि एक तरफ वह जो के हर रोज ट्रेंडिंग पर रहते हैं कभी चंदरियान के नाम पर कभी G20 के नाम पर G20 इंदुस्तान में होती है कभी चंदरियान वो लॉंच करते हैं इसी तरह के हर एक अभी आपने देखा होगा कि 20 मुलकों के प्राइम मिनिस्टर्स ने विजिट किया है हिंदुस्तान क्या कहना चाहेंगे कि वो day by day क कोई नहीं हर रोज सुनने को मिल जाता कि उनकी पांच्वी बिड़ी महिशत बन गी उन्होंने आइटी के अंदर तीन सो साड़ी तीन सो बिलियन डॉलर्स अचीव कर लिए एक्सपोर्ट करके इंडिस्ट्री को यहां पर हमारे अंदर से बिजले की बिल बढ़गे पिट् जो वाकिवे आउंवकि फिलाह-अ-बबोथ के लिए उनको रस्ता दें। और उनको मौका दें के नहीं हम ने अवाम के लिए खर्च करना है और अवाम को आगए लेगाने। इतने साल हो गे 26 साल हो गे हमने चार जंगे भी लड़ ले क्या अंदाज़ा लगाया क्या जंगों से कुछ आसिल हो सकता है या नहीं हो सकता है जंग से बिलकल हमारा जो मजभ देने इसलाम महां ऊसमें तो यह है आल कुफार के लिए जुए वो हमेशा आप अपने गोडे तयार रखें